भाई Mohammed Shami ICC cricket world cup 2023 के बेस्ट बॉलर्स में से एक हैं। दाएं हाथ के तेज गेंदबाज ने भारतीय क्रिकेट टीम के लिए अब तक 4 मैचेस में 16 विकेट लिए हैं। शमी की गेंदबाजी बेस्ट रही है, जब उन्होंने वानखेड़े स्टेडियम में श्रीलंका के खिलाफ 5 ओवर में 18 रन देकर 5 विकेट लिए। दुनिया उनकी दीवानी हो गई। वर्ल्ड कप में शमी की शानदार परफॉर्मेंस देखने के बाद हर कोई उनका दीवाना है। लेकिन सोचिए, अगर इस परफॉर्मेंस की दीवानगी के बीच कोई एक्ट्रेस उन्हें शादी के लिए प्रपोज कर दे। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, mohammed shami को शादी के लिए प्रपोज किया है फेमस एक्ट्रेस payal ghosh ने। mohammed shami ने इस वर्ल्ड कप में अब तक जो भी सक्सेस हासिल की है, इस बीच एक्ट्रेस payal ghosh ने शमी को शादी के लिए प्रपोज कर दिया है। payal ghosh हमेशा से अपने बेबाक बयानों की वजह से खबरों में बनी रहती है, लेकिन इस बार पायल ने mohammed shami को पूरी दुनिया के सामने शादी के लिए प्रपोज किया है। उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर लिखा, शमी तुम अपनी अंग्रेजी सुधारो, मैं तुमसे शादी करने के लिए तैयार हूं। तो आप देख सकते हैं शमी की गेंदबाजी की किस तरीके से कायल हो गई हैं payal ghosh कि उनको सबके सामने शादी के लिए प्रपोज ही कर दिया। payal ghosh का ये ट्वीट इंटरनेट पर तेजी से वायरल हो गया और जल्द ही लोगों ने पायल के बारे में सर्च करना शुरू कर दिया, जिन्होंने खुलेआम शमी की दूसरी पत्नी बनने की इच्छा जताई है। फिलहाल शमी ने पायल की शादी के प्रपोजल पर कोई रिएक्शन नहीं दिया और ये देखना काफी दिलचस्प होने वाला है कि आने वाले दिनों में शमी जो है payal ghosh के इस मैरिज प्रपोजल पर क्या रिएक्शन देते हैं। आपको बता दें, वर्ल्ड कप 2023 में तेज गेंदबाज mohammed shami की परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा अच्छी रही। हर तरफ उनकी जो गेंदबाजी है उसको लेकर तो चर्चा हो ही रही है और उनकी पहली पत्नी से तलाक को लेकर तो पहले ही वो खबरों में बने हुए थे। वहीं उनकी पहली पत्नी से तलाक की खबरों के बीच एक्ट्रेस payal ghosh उनकी दूसरी बीवी बनना चाहती हैं, ये अपने आप में काफी बड़ी बात है और उन्होंने शमी को सरेआम प्रपोज किया है। लेकिन दूसरी बीवी बनने के लिए पायल ने जिस तरीके की शर्त रखी है वो वाकई थोड़ा सा अजीब है, क्योंकि उन्होंने अपने पोस्ट में, अपनी ट्वीट में लिखा है कि शमी अपनी अंग्रेजी थोड़ा सा सुधार लो, मैं तुमसे शादी करने के लिए तैयार हूं। payal ghosh का ये जो ट्वीट है सोशल मीडिया पर जमकर वायरल किया जा रहा है और इसके साथ ही शमी को लोग एडवाइस कर रहे हैं कि भैया पायल अच्छी लड़की है, कर लो उससे शादी। बात करें payal ghosh के बारे में तो payal ghosh का जन्म 92 में कोलकाता में हुआ। उन्होंने अपनी जो एजुकेशन है वो सेंट पॉल मिशन स्कूल से पूरी की है और स्कॉटिश चर्च कॉलेज से उन्होंने पॉलिटिकल साइंस से ग्रेजुएशन किया। एक्टिंग के लिए अपने जुनून को पूरा करने के लिए जब वो कॉलेज में थी तब अपने घर से भागकर मुंबई आ गई और बाद से ही उनका एक्टिंग करियर शुरू हो गया। अगर आपने FilmiBeat को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। आप हमारा ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो उसे भी लाइक कीजिए। बॉलीवुड टीवी से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए FilmiBeat.